हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। आज के इस वीडियो में हम बॉबी फिशर की एक काफ़ी खूबसूरत गेम देखेंगे जो कि उन्होंने 1966 में खेली थी अगेंस्ट जेसक वेंडरस्की के सामने। आ, इस गेम को बॉबी फिशर ने उनकी आ, जो है 60 मेमोरेबल गेम्स में भी इंक्लूडेड किया है। सो आइए शुरू करते हैं, जहां पे बॉबी फिशर ने गेम की शुरुआत की ई फोर से। Now C five Sicilian defence, knight F three, D six, D four open Sicilian, takes, knight takes, knight F six, center pawn पर अटैक है, knight to C three, center pawn को सेव किया है, नाउ ए सिक्स और ये है सिसिलियन का famous variation Najdorf variation, जहां पर बॉबी फिशर ने उनकी one of the favourite move खेली बिशप टू सी फोर, जो कि अक्सर वो जो है Sicilian Defense के सामने खेला करते थे। And now E six, bishop to B three, pawn on B five को एंटिसिपेट किया उन्होंने। And now knight B D knight B to D seven black ने खेला एंड एफ फोर, और इस पोजीशन में ब्लैक ने खेला knight to C five, center pawn पे अटैक है और बॉबी फिशर ने सिंपली जो है पोन टू एफ फाइव खेल दिया। तो दोस्तों ये पूरी थियरी है कि आप जो है सेंटर पोन को कैप्चर कर नहीं सकते और उसके बाद जो है क्वीन एच फोर वगैरह खेल नहीं सकते। बट उस टाइम में शायद जो है जैसक की प्रिपरेशन नहीं थी और जैसक ने इस पोजीशन में खेला नाइट कैप्चर्स ऑन ई फोर, जबकि उधर बेस्ट मूव ये है ब्लैक के लिए कि वो बिशप टू ई सेवन खेले और अपना डेवलपमेंट पे जो है फोकस करे। बट एनीवेज ब्लैक ने खेल दिया knight takes on E four, center pawn मिल रहा है, क्यों ना कैप्चर किया जाए, साथ साथ जो है क्वीन एच फोर भी आ रहा है। पर दोस्तों ये जो है प्रॉब्लम है, यहाँ पे बॉबी फिशर ने खेला एफ कैप्चर्स ऑन ई सिक्स और अभी भी जो है ब्लैक थोड़ा बहुत खामियाजा भुगत के जो है पोजीशन को पोजीशन को बैलेंस करने के लिए ट्राई कर सकता है with like bishop captures on E six and after knight takes, यहाँ पे pawn takes, knight captures, knight captures and queen to G four के बाद बॉबी फिशर को अपना पोन मिल जाएगा। डेफिनेटली नाइट पे अटैक है, यहाँ पे भी अटैक है, राइट। और साथ जो है ब्लैक का पोन ऑन डी फाइव जो है, आई मीन डी सिक्स वाला पोन जो है वो भी वीक हो जाएगा और वाइट जो है एक ही मूव में बाद में कैसल कर सकता है, जबकि ब्लैक को जो है थोड़ा टाइम लगेगा। सो डेफिनेटली ये पोजीशन वाइट को फेवर करेगी, बट ब्लैक फिर भी जो है डिफेंस कर सकता है। ऐसा नहीं है कि वाइट तुरंत ही विन कर रहा है। बट गेम में क्या हुआ कि F takes on E six के बाद queen to H four check दिया और ये जो है ब्लंडर है। यहाँ पे बॉबी फिशर ने खेला G three and after knight takes on G three आपके रुक पे अटैक है और रुक मूव करते हो तो जो है डिस्कवर आ रहा है। सो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि यहाँ पे क्या खेलना चाहिए। दोस्तों ये पूरी थियरी है, मैं आपको दो ऑप्शन देता हूँ। एक है कौन से एफ सेवन को कैप्चर करो, चेक दो, बाद में नाइट एफ थ्री खेलो। दूसरा है डायरेक्टली नाइट एफ थ्री खेलो। रेडी दोस्तों, यहाँ पे नाइट एफ थ्री जो है मोस्ट एक्यूरेट मूव है। अगर आप पहले कैप्चर करते हो एंड then king D eight पे जाता है, आपको ऐसा लग रहा है इसमें क्या फर्क पड़ेगा, ये तो चेक उल्टा दे दिया, ब्लैक का किंग जो है मूव हो गया और अब हम नाइट एफ थ्री खेलेंगे। डिफरेंस ये है कि पॉन अगर ई सिक्स पे है तो क्वीन ई सेवन चेक नहीं है, इस पोजीशन में वो चेक है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा, after knight E two black easily जो है क्वीन भी एक्सचेंज कर लेगा, queen captures E two and then जो है क्वीन कैप्चर्स नाइट कैप्चर्स। ऐसा मत सोचना कि आप जो है रुक को मार सकोगे, नहीं मार सकते क्योंकि बिशप टू जी फाइव आ रहा है, राइट। बट एक्सचेंजेस क्वीन जैसे ही हो जाती है, हमारा पॉन ऑन एफ सेवन जो है काफ़ी वीक है, वो चला जाएगा आगे चल के। ब्लैक के पास एक ऑलरेडी एक्स्ट्रा पॉन है, सो डेफिनेटली इस पोजीशन में हम जो है ब्लैक की पोजीशन को फेवर कर सकते हैं। बट गेम में जो है नाइट टेक्स ऑन जी थ्री के बाद बॉबी फिशर ने खेला नाइट एफ थ्री। ऑफकोर्स उनसे जो है थियोरेटिकल मिस्टेक हो ही नहीं सकती क्योंकि वो जो है उनकी ओपनिंग प्रिपरेशन जो है वो काफ़ी बढ़िया रहती थी दोस्तों। आफ्टर नाइट एफ थ्री यहाँ पे खेला गया queen to H five and now pawn captures on F seven check, king D eight और अब देखिए रुक टू जी वन। सो यहाँ पे देखिए नाइट पे अटैक है और नाइट गई एफ फाइव पे and now knight to D five. Knight D five का पॉइंट ये है कि आप जो है C seven and E seven जैसे स्क्वायर कवर कर रहे हो, यहाँ पे जो है बिशप टू जी फाइव आने ही वाला हो। आ, इस पर्टिकुलर पोजीशन में ब्लैक ने जो है एफ सेवन वाला डेंजरस पॉन है उसको कैप्चर कर दिया, but now bishop to G five check और यहाँ पे आप बिशप ई सेवन नहीं खेल सकते, otherwise knight takes on E seven में सिंपली उधर पीस जा रहा है क्योंकि बिशप से जो है क्वीन पे अटैक होगा और उसके बाद उतना ही नहीं डिस्कवर होगा और उसमें जो है दूसरा पीस भी जाएगा इनकेस अगर आप नाइट कैप्चर्स बी थ्री जैसा कुछ खेलने की सोच रहे हो तो। बट एनीवेज ये पोजीशन जो है जस्ट विनिंग हो चुकी है ऑलरेडी हमारे लिए। और अगर आप किंग जो है वो डी सेवन पे जाते हो then knight to B six और यहाँ पे क्वीन चली जाएगी। So bishop to G five के बाद king E eight force and now queen to E two check, bishop to E six, knight to F four. So bishop पे अटैक है, जबकि उधर आप जो है लॉन्ग कैसल करके भी खेल सकते थे। और इस पोजीशन में से ब्लैक जो है नाइट टेक्स ऑन बी थ्री खेलता है, then A takes and after king D seven हम यहाँ पे सिंपली लॉन्ग कैसल खेलेंगे with an idea of knight check और क्वीन जा रही है। So after queen E eight queen E four, idea है क्वीन कैप्चर्स बी सेवन का और उसके बाद जो है रुक टू ई वन आ रहा है। सो वाइट की पोजीशन कंप्लीटली विनिंग है। गेम में क्या हुआ, नाइट एफ फोर के बाद खेला गया king to D seven, but now castling long again threat है, नाइट टू ई फाइव, क्वीन जा रही है, क्वीन ई एट और अब उसी उसी तरह का कुछ वेरिएशन जो है वो गेम में हुआ। Bishop captures, knight captures and now queen to E four. So यहाँ पे पॉइंट क्या है क्वीन ई फोर खेलने का कि इससे आप जो है इस पोजीशन में knight captures on G five खेलते हो, देन हम क्वीन कैप्चर्स ऑन एफ फाइव जो है वो पहले चेक दे सकते हैं और बाद में जो है रुक ई वन आ जाएगा और पोजीशन जो है व्हाइट के लिए स्टिल विनिंग है। बट इस पोजीशन में खेला गया जी सिक्स, हाँ नाइट पे गया, बट यहाँ पे जो है की मूव मिस कर दी queen captures on B seven black ने। So now knight captures on E six and after queen captures on E six जो है queen captures B seven just winning है। सो इसी पोजीशन में ब्लैक ने रेजिग्नेशन दे दिया। एक्चुअली अगर आप क्वीन कैप्चर्स ऑन ई सिक्स खेलते हो then queen captures on B seven और यहाँ पे जो है आप क्वीन ही चली जाएगी क्योंकि अगर आप जो है किंग ई एट जाते हो रुक आ रहा है, इवन आप जो है विद चेक रुक को कैप्चर करके भी विन कर सकते हो। So knight takes on E six के बाद यहाँ पे I am जैसक ने जो है आगे खेलना मुनासिब नहीं समझा और उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों, कैसी लगी आपको बॉबी फिशर की ये गेम और आज का वीडियो? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूले। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।